उधारन तीन दो समू एक कार को क्रमशा 14 दिन वह 21 दिन में पूरा कर सकते हैं यदि वह इस कार को एक साथ करते हैं तो कितने दिनों में कार पूरा हो जाएंगा हल पहले समू दिनों में किया किया गया कार है बराबर हम एक लेते है पहले समू दोरा 14 दिनों में किया गया कार एक है इसलिए पहले समूह द्वारा एक दिन में किया गया कार बराबर एक बटा चौदा होगा अब दूसरे दूसरे समूह द्वारा 21 दिन में 21 दिनों में किया गया कार बराबर हम एक ले लेते हैं कार को पुरा एक ले लेते हैं तो समूह दूसरे समूह द्वारा एक दिनों में किया गया कार बराबर एक बटा 21 ये 20 जो है पक्षानतर हो के नीचे आ जाएंगा 21 एक बटा 21 हो जाएंगा तो दूसरे समोह द्वारा 21 दिनों में किया गया कार एक बटा 21 अब दोनों दोनों समोहों दोनों समोहों द्वारा मिलकर मिलकर एक दिन में एक एक दिन में किया गया कार किया गया कार बराबर पहले समोह द्वारा किया गया कार एक बटा 14 है और धन दूसरे समोह द्वारा एक दिन में किया गया कार एक बटा 21 है तो यहां हम एक बटा 14 और एक बटा 21 का योग करेंगे तो दोनों समोह द्वारा मिलकर एक दिन में किया गया कारक्यार हमें इसको हल करने के लिए दो परिमयाश शंग्या एक बगटाच चौरुद़ा धन, एक बटाट एक्किस है तब हम इसे चौरुदा और इक्टिस का लगुत्ऺम समापरतक निकालेंगे लगुत्तम समापर तक अपना 42 आएंगा 42 को जब हम 14 से भाग करेंगे क्योंकि हम जानते कि 14 तिया 42 तो 3 आएंगा उत्तर 3 को हम 1 से गोणा करेंगे तो यहां 3 धन 42 को 21 से भाग करने पर हमें 2 प्राप्त होंगा 2 एकम 2 इस तरह से 5 बटा 42 आया तो दोनों समुद्वरा मिलकर एक दिन में किया गया कर 5 बटा 42 है अर्थात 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 दोनों समुद्वरा मिलकर मिलकर पाँज बटा पाँज बटा 42 कारे पाँज बटा 42 कारे पूरा करते हैं पूरा करते हैं बराबर एक दिन में तो अतहा दोनों समु मिलकर अतहा कारे पूरा करते हैं अतहा दोनों समु मिलकर कारे पूरा करते है बराबर 42 बटा इसका व्यूत्क्राम हो जाएगा 42 बटा 5 बराबर जब हम इसको मिश्रिभिन में लिखेंगे तो 5 अठे 40 और 2 तो हम हमें प्राप्त हुआ कि यह जो दोनों समु मिलकर एक कार को 8 दो बटा आज दिनों में पूरा करेंगे तो यह इस प्रश्न का हलोंगा अथा हमारा जो उत्तर है वह आठ दो बटा पांच दिनों में दोनों समु मिलकर एक कार को पूर्ण करेंगे दो या अधिक भागों में बाटना प्रायह हमें किसी राशी को दो या दो से अधिक भागों में बाटने की आफशक्ता पड़ती है दो से ज्यादा हिस्सों में बाटते समय तीन परिस्थितियां आ सकती है पहली या तो सभी को बराबर भाग मिले इसमें हम आसानी से पता कर सकते हैं कि प्रत्यक को कितना मिलेगा दूसरी इस्थिती यह होगी कि एक को दूसरे से अधिक मिले और तीसरे को दूसरे से अधिक मिले और तीसरी इस्थिती जब एक राशी को किसी खास अनुपात में बाटा जाए जैसे तीन व्यक्तियों को कोई राशी A. अनुपात B. अनुपात C. के अनुपात में बाटना हो अनुपात में बाटने का एक उधारन देखें तीन मित्रों लता, सोनु वपुरेंद्र ने क्रमशा 3 लाख, 5 लाख तथा 7 लाख मिलाकर 15 लाख रुपए की लागत से कपड़ा व्यापार शुरू किया वर्ष के अन्त में उन्हें 2 लाख 25 जार रुपए का लाब हुआ इस लाब में से तीनों को कितना कितना हिस्सा मिलना चाहिए? क्या तीनों में बटवारा बराबर बराबर होगा? यदि नहीं तो वे लाब का वित्रंट किस तरह करेंगे? आईए देखें चुंकि व्यवसाई में तीनों के द्वारा दी गई राशी अलग-अलग है अता वे तीनों लागत के अनुपात में ही लाब को बाटना चाहेंगे तीनों के लागत का अनुपात तीन अनुपात पांच अनुपात साथ है अतह उन्हें प्राप्त कुल लाप का 3 के 5 के वस 7 के हिस्सा मिलेगा अर्थात 3 के धन 5 के धन 7 के बराबर 2,25,000 यानि की 15 के बराबर 2,25,000 हल करने पर के बराबर 2,25,000 बटे 15 जिससे के का मान मिलेगा 15,000 अतह व्यवसाय में हुए लाब में लता का हिस्सा 3 के अर्थात 45,000 रुपे सोनु का हिस्सा 5 के अर्थात 75,000 रुपे तथा पुरेंद्र का हिस्सा 7 के अर्थात 1,05,000 रुपे सोचें एवं चर्चा करें निर्म ने लिखे तीनों स्थितियों में बाटने की प्रक्रिया क्या होगी? पहला जब सभी को बराबर मिले दूसरा जब एक को दूसरे से दस अधिक मिले तीसरा जब एक को किसी खास अनुपात में मिले